इस्लामिक वीडियो के लिए हिंद इस्लामिक चैनल को सब्सक्राइब करें बेलाइक दबाएं अस्सलामु अलाईकूम बिस्मिल्लारक्वान रुरहीम नाजरीन आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पांच वक्त की नमाज पढ़ने के बाद कौन सी दस्वी पढ़ी जाती हैं जानने से पहले आपसे छोटी सी घुजारिष करता हूँ अगर आप हमारी यूटोब चैनल हिंद इस्लामिक की लपन नए हो तो दिल से हमारी यूटूब चेनल हिंदी स्लामिक चेनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर ले ताकि आने वली नई वीडियो की नोटिफिक्शन आपको मिल जाए वीडियो को दिल से एक लाइक करें और अपने करीबी दोस्तों रिष्टारों में शेयर जरू कर दीजिएगा नाजरीन हर इंसान जब नमाज पढ़ता है तो नमाज मुकमल अदा करने के बाद कोई ना कोई तजबी कोई ना कोई कलमाज जरू पढ़ता है फिर अपने रब की बारगा में हाथ उटा कर रो रो कर दुआएं मांगता है आज हम एक एसी तजबी का जिकर करेंगे जो हर फर्ज नमाज के बाद पढ़नी है फिर अल्लह पाक से जो भी आप दुआ मांगोगे इंशालला ताला आपकी दुआएं जरूर कबूल होगी आई देखते हैं कौन सी ही तजबी है दोस्तों फर्जर की नमाज फर्ज नमाज अदा करने के बाद आपको सो बार हुवल हयुल कयूम पढ़ना है फिर आप जब जोहर की फर्ज नमाज अदा करेंगे तो आपको सो मरतबा हुवल अलीयुल अजीम सो मरतबा आपको पढ़ना है फिर आप असर की फर्ज नमाज पढ़ेंगे उसके बाद आपको सो मरतबा हुवल रह्मान रहीम सो मरतबा आपको पढ़ना है इसके बाद आप मगडित की ती नकत फर्ज नमाज अदा करेंगे उसके बाद आपको पढ़ना होगा फिर आपको इसके बाद इशा की जब चारकात फर्ज नमाजा मुकमल अदा कर लेंगे तो उसके बाद आपको पढ़ना होगा फिर आपको अपने लिए अपने परिवार के लिए अपने परिवार के लिए अपने खांदान के लिए फिर आप अल्लह ताला से अपने गुनाओं की माफी मागे इंशालला ताला आपको हर दुआ कबूल होगी हर राज़त पूरी होगी हर परेशानी से आप निजात पाएंगे तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो दिल से लाइक करें हमारे चैनल हिंद इस्लमिको चैनल को इस्लमिक वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें और हर तरह की नमाज इस वीडियो में इस चैनल पर है आप जाईए और मैं इसका लिंक डिस्क्रेप्शन में देदूंगा आप वहां से जरूर देखिए